तो फिर मुझे ये बोले कि चलो तुम्हारा बाल बच्चा है, बाल बच्चा का कोई सहारा नहीं है, मैं सहारा बन जाऊंगी, तुम्हारा बच्चा नहीं मेरा बच्चा है।
हम्म। ये लड़का है, ये ये उनकी माँ है।
ये इनकी माँ। फिर लाल किला में ये रूम लेता था और ज़बरदस्ती मुझे डांट के फटकार के मार के बुलाता था।
हम्म।
ये के लिए मुझे वो छोड़ के साल भर से भागा हुआ, ना खाना दे रहा ना पीना दे रहा, कुछ भी नहीं, कुछ खबर और हमेशा टॉर्चर।
कुछ भी नहीं। अच्छा एक बात बताइए, पैसा क्यों दे दी इतना? कितना लाख रुपया दिए हैं पैसा?
मैं 12 लाख रुपया पहले दी थी और मेरे से पहले दो लड़की को और ये ज़िंदगी खराब किया। एक तो नोएडा गुड़गामा में, एक दीनदयाल।
हम्म। जी प्रणाम, स्वागत है आपका sach Bihar में और हमें सुमित कुमार। आए दिन बिहार में या कहिए देश में महिलाओं के साथ किस तरह की चाहे घरेलू हिंसा होता है या दुर्व्यवहार होता है, कई बार कैमरा के सामने या लोगों के सामने आकर बोल पाती हैं, कई बार तो ये मन में दबा के रहने पड़ता है। लेकिन जब पानी सर से कहते हैं ना कि ऊपर निकल जाए तो आदमी करता मरता क्या नहीं करता, वो बोलना ही पड़ता है। तो एक ऐसे ही महिला है जिनका नाम है मदीना खातून। ये बिहार की दरभंगा की रहने वाली है, हमेशा से दिल्ली में रही हैं, वहाँ पर कुक का काम करती हैं। और एक जेंट्स जिसका नाम है, क्या नाम था, मोहम्मद अकमल नाम का व्यक्ति जिसका बुटीक था, वहाँ पे सिलाई का काम होता था, वहाँ पे ये जाती रहती थी रेगुलर।
मोहम्मद अकमल।
उनसे बातचीत होती है या फिर जो भी उन, उनसे नज़दीकी बनती है और उसके बाद इनके साथ वो ज़बरदस्ती बलात्कार जैसी चीज़ों का अंजाम देता है। उसके बाद उनके गांव वाले इनकी शादी करवा देते हैं और अब इनके साथ हर तरह की हिंसा का अंजाम दिया जा रहा है, ऐसा इनका कम से कम तो क्लेम है। ये पटना आई है, sach Bihar के नंबर पर लगातार हमसे संपर्क कर रही थी कुछ दिनों से और लगातार जब इनका कॉल आया तो ये लगातार रोई जा रही थी और बता रही थी कि हमारे साथ इस तरह से हुआ, कोई सुनने वाला नहीं है। तो आज हमने बुलाया पटना में इन्हें और बातचीत हमारी हो रही है। तो आप जो जो फोटो वगैरह भेजी थी या जो चीज़ें हुई थी, क्या आप सब दिन हमेशा से दिल्ली में रही हैं?
हम बचपन से रहे, 12 साल की उम्र से हम दिल्ली में रहे।
अच्छा, दरभंगा में मतलब नहीं रहती आप?
नहीं रहते थे हम।
अच्छा।
हमारे पापा जब से मरे ना, हमारे मम्मी लेके दिल्ली में रहते थे।
हम्म।
हम लोग बहुत छोटे छोटे थे। तो हमारे हमारे 3 बच्चे हैं, एक बिटिया है, 2 बेटा है।
अच्छा, आपके अभी दो तीन बच्चे हैं? कितने बच्चे हैं? हम्म। दो, ये तीनों बच्चे हैं इसी से हैं या पहले से?
नहीं, मेरे पहले वाले पति से है।
अच्छा, पहले इनकी शादी हो रखी थी जो, जो उन वो क्या हुआ तो वो चला गया?
हाँ, वो दारू तारू पीते थे ना, छोड़ छाड़ के तलाक उलाक दे के वो चले गए।
अच्छा, तो इनसे दोस्ती थी, आप कह रहे हैं आपकी हमारे साथ जबरदस्ती हुआ, रेप हुआ, तो दोस्ती थी क्या थी या फिर जबरदस्ती ऐसे ही?
नहीं, दोस्ती कुछ भी नहीं थी, हमारी बातचीत थी, सिर्फ इतनी ही बातचीत थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो रोते थे कि हमारे भाई का पैर टूट गया, हमारी मदद करो, हमारी बहन नहीं देखती, हमारे भाई ने बस घरेलू बात जो है ना सारे मुझे कहते थे।
हम्म।
तो हमारे दिल में ऐसा कुछ भी नहीं था। हमने सोचा चलो इंसानियत के नाते तो मदद करना ज़रूरी है, तो हमने उनको मदद की है।
हम्म। हम्म।
मदद करने के बाद ये मेरे घर पे आना जाना आना जाना शुरू कर दे। मेरे बच्चे लोग उनसे नफरत करते थे कि मेरे घर मत आओ, फिर भी ये जाते थे।
हम्म। हम्म।
और मेरे से पहले दो लड़की को और ये ज़िंदगी ख़राब किया। एक तो नोएडा गुड़गामा में, एक दीनदयाल।
हम्म। हम्म। तो ये गलत कामों का अंजाम कैसे दिया? आपको बुलाया, झांसा दिया, क्या किया?
नहीं, मेरे घर आते थे वो, मेरे घर पे आते थे वो, मैं उनके यहाँ नहीं जाती थी, मेरे घर पे आते थे हर बहाना से कि आज ये है कल वो है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो फिर मुझे ये बोले कि चलो तुम्हारा बाल बच्चा है, बाल बच्चा का कोई सहारा नहीं है, मैं सहारा बन जाऊंगी, तुम्हारा बच्चा नहीं है मेरा बच्चा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरे बच्चों को प्यार व्यार देते थे, बातचीत करते थे, आते थे खाना।
हम्म। अच्छा, तो जो एक एक बात बताइए मदीना जी, देखिए कई चीज़ों का मतलब अलग होता है कानून में, ज़बरदस्ती रेप जैसी चीज़ें बहुत संगीन अपराध है और एक झांसा में लेकर चार सौ बीसी करके, तो चार सौ बीसी एक अलग चीज़ है, तो दोनों चीज़ का हम अंतर वही हम ये समझना चाह रहे हैं कि वो आपके साथ ज़बरदस्ती किया या झांसा में लेके किया?
झांसा में मेरे बहुत चार सौ बीस ही किया ये, क्योंकि ये मुझे ले ज़बरदस्ती किया है, ज़बरदस्ती भी किया और झांसा भी लाया, क्योंकि लाल किला में ये रूम लेता था और ज़बरदस्ती मुझे डांट के फटकार के मार के बुलाता था ये।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
लाल किला चार नंबर गेट है, वहाँ भी प्रूफ मेरा पूरा तैयार है।
अच्छा।
तो ये मेरे घर पे आते थे ज़बरदस्ती।
फिर अ- अगर आपके साथ इतनी ज़बरदस्ती हुई, सब कुछ हुआ, तो आपने कभी थाना में गई कुछ?
नहीं गए हम थाना में, नहीं गए कि बदनामी होगी, लेकिन बदनामी तो अब हो रही है उससे ज़्यादा।
क्यों नहीं गई? अच्छा, और इसके बाद इतना कुछ जब आपके पास हो रहा था तब आप पैसा क्यों दे दी इतना? कितना लाख रुपया दिए हैं पैसा?
मैं बारह लाख रुपया पहले दी थी।
बताइए, 12 लाख रुपया एक ऐसे अनजान आदमी जो आपके साथ जबरदस्ती कर चुका है, उसको हम क्यों देंगे?
वो बोले थे मेरे भाई का एक्सीडेंट हो गया, बहुत ही रो रहे थे, उसके भाई को चार पांच बाल बच्चे थे छोटे छोटे, तो ये बोला मुझे दे दो, मैं दे दूंगा तुम्हारी बिटिया के शादी में।
हम्म। हम्म।
मैंने बोली चलो ठीक है।
हम्म।
जब ये नहीं दिए पैसे और मेरे रूम पे आते थे, जैसे रहते थे, खाते थे, पीते थे, तो मैं इनके गांव पहुंची कि मेरा पैसे लेने के लिए, मैं खास के पैसे लेने ही रमजानी गई थी।
हम्म। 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 अच्छा, बाकी आपके साथ कुछ भी किया हुआ, जबरदस्ती किया, उससे कोई आपत्ति नहीं था आपको?
मुखिया ना, मैंने सोची कि चलो कोई बात नहीं, किया तो किया, भगवान ऊपर है, लेकिन ज़बरदस्ती तो मेरे साथ बहुत किया ये, बहुत किया ये।
हम्म। अच्छा, तभी अगर आप कार्रवाई कर देती तो आपसे पैसे भी नहीं लेता और ये चीजें भी नहीं होती।
हम नहीं करे, हमें इतना दिमाग भी नहीं था, क्योंकि हम क्योंकि हम अनपढ़ आदमी, हम पढ़े लिखे नहीं हैं, हम पढ़े लिखे नहीं हैं।
हम्म। अच्छा, तो फिर फिर आप बताइए कि आपकी शादी भी हो गई है। देखिए ये पूरे कई सारे पेपर हैं, जो ये लड़का है, ये ये उनकी माँ है, तो इन ये इसकी पहले भी शादी हो रखी है एक?
ये ये इनकी माँ है। हाँ, पहली है शादी, दूसरी बीबी, दूसरी मैं हूँ।
अच्छा अच्छा, तो आपका देखिए ना कई चीज़ें हमको समझ में नहीं आ रहा। आप चाहे इस गलती में किए हैं, पहले इनके साथ ज़बरदस्ती होता है, फिर ये पैसे देती हैं और उसके बाद एफआईआर क्लेम करने के बजाय शादी कर लेती हैं। शादी कैसे कर ली आप?
शादी उनके गांव वाला करवाई। मेरे पास ये भी प्रूफ है शादी का, ये कागज है, ये कागज वो निकलवाए थे, ये कागज है।
हाँ। दिखाइए। तो बात यह है मदीना जी की शादी आप क्यों की?
हम शादी करने नहीं गए थे, हम शादी करने नहीं गए थे, उनके गांव वाले मोहल्ले वाले जबरदस्ती किए करवाए।
हमारे साथ इतना कुछ होने के बाद शादी कर ली हैं। हाँ। एक गलत आदमी जो गलत कर चुका है एक बार, उसको दो हर बार गल आपके साथ गलत करे, उसका लाइसेंस देने की जरूरत क्या थी?
हम शादी करने नहीं गए थे, ये गांव वाला को ही पता है।
हम्म। अच्छा,
मुखिया सरपंच जबरदस्ती क्या किए नहीं किए, मुझे वहाँ कुछ भी नहीं पता है।
और क्या बोला? तो फिर ये उसके लिए तो ये भी ये इसलिए भी आपसे शादी कर लिया हो कि हमको पैसा देना ही नहीं पड़ेगा फिर।
हाँ, बस बात यही जरा है।
हम्म।
बात यही जरा कि हमको पैसा नहीं देना पड़ा। गांव में वहाँ बोला था सरपंच इसका पैसे दो, तो ये बोला हम पैसे नहीं देंगे, हम अपना लेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इनके माँ बाप सारा ये कागज़ निकलवाए शादी का, कागज़ निकलवा के मेरे शादी के एक महीना रखे।
अच्छा।
वहाँ आने के बाद भी शादी के बाद मेरे साथ तीन साल रहे।
हम्म। हम्म।
तीन साल के बाद फिर ये मेरे से लिए पाँच लाख रुपया कि मुझे दो मैं मशीन लगाऊंगा, सिलाई मशीन।
अच्छा। हम्म।
तो नौ मशीन ये बैठाया था, ये नौ मशीन बैठाया था।
अच्छा।
ये दूसरी बीवी को लेके मेरे पे आया था।
हम्म।
मैं इनको बोली कि मैं रमजानी जाऊंगा, मुझे लेके चलो। ये बोला उसको जाएगी तो डिस्टर्ब करने के लिए तू नहीं जाएगी।
हम्म, हम्म।
तो मैं उनको बोली कि जब मैं नहीं जाऊंगी तो फिर वो यहाँ पे क्यों आएगी। इतनी सी बात के लिए मुझे वो छोड़ के साल भर से भागा हुआ, ना खाना दे रहा ना पीना दे रहा, कुछ भी नहीं, कुछ खबर और हमेशा टॉर्चर, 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 मेरे पास हमेशा टॉर्चर, मारूंगा पीटूंगा तुझे, ये नहीं रखूंगा, तू गंदी है, मेरे पास है रिकॉर्डिंग है जी।
अच्छा। कुछ भी नहीं। अच्छा एक बात बताइए, हमेशा टॉर्चर, किस तरह के टॉर्चर, मारपीट? कई सारे फोटोज हैं वो आपको दिखा देंगे, अब बता दीजिए पब्लिक को फोटो हम दिखा देंगे किस तरह का मारपीट वगैरह और कुछ।
मुंह से नाक से खून गिरा गिरा के, मेरे पास सारा प्रूफ है।
हम्म। तो इतना मारपीट करता था तो कभी थाना नहीं गई, कभी कुछ नहीं गई?
मैंने नहीं नहीं गई। मेरे बच्चों बोलते थे तो मेरे बच्चों को भी धमकाते थे मारने।
हम्म। इससे भी, इस नई वाली शादी से भी बच्चा है का कि नहीं है?
नहीं था, लेकिन वो जो है ख़त्म करवा दिया।
अबॉर्शन करवा दिया, तो तब भी नहीं आप बोल रही थी कुछ भी?
हाँ, तीन तीन करवाया वो। नहीं, मैं बोलती थी, मारता बहुत था वो।
अभी आपको क्या चाहिए? आपको पैसा रिकवरी चाहिए फिर?
मुझे इंसाफ, इंसाफ चाहिए मुझे कि मेरे साथ जो किया आगे किसी लड़की के साथ ना करे।
हम्म। और पैसा भी चाहिए वो।
अब पैसा मुझे चाहिए चाहिए क्योंकि मैं
अच्छा, इतना ज्यादा पैसे आप जमा करके रखी थी, आप क्या करती हैं?
बेटी का शादी के लिए
अच्छा, आप काम क्या करती हैं? कुक का काम करती हैं।
मैं कुक का काम करती थी। मेरा तनख्वाह था सोलह हज़ार रुपया।
अच्छा।
मेरी मैडम से बात करना चाहिए तो करवा सकते हैं, उनका नंबर है।
हम्म, तो देखिए ये काम करती थी कुक का, और इस तरह से सोचिए ना कि किस किस तरह के इनके आसपास के लोग भी कैसे होंगे कि ये बार बार इनके साथ गलत हो रहा था और उस गलत में ये साथ भी दे रही थी। पहले वो ज़बरदस्ती करता है, फिर उसके बाद ये पैसे दे देती हैं, पैसे देने के बाद वो इ- पैसे से देने से बचने के लिए शादी कर लेता है, फिर शादी करने के बाद बच्चा होता है अबॉर्शन करवा देता है, अबॉर्शन करवाने के बाद अब फिर से मान मान लीजिए इनको पाँच लाख रुपया मशीन लगाने के लिए लेता है और अब ये धमकी दे रहा है। तो अब तो वो आप पे आरोप लगाएगा ना कि उनका क्या हुआ कि अब हमारे साथ रह के हो गया, पेट भर गया है, मतलब अब अब उब गया है जान, तो अब कह रही है कि अब हमको पैसा लौटाओ और निकलो तुम। ये ये ये, ये सामने वाला आरोप लगा सकता है आप पे।
हाँ, वो लगाता है, हाँ वो लगाता है।
बस इस काउंटर में हमको सवाल यही कह रहा है ना।
बच्चलन के, हाँ बच्चलन कहती है, लेकिन मैं बच्चलन नहीं हूँ।
हम्म।
मैं जहाँ पर रह रही हूँ सारे आके पता कर ले कि मैं कैसी हूँ और वो कैसा है।
हम्म।
वहाँ भी सात लाख रुपया कमेटी का मेंबर था, ये कमेटी वाला का लेके सात लाख रुपया भागा है वो।
हम्म। हम्म।
वो भी प्रूफ मेरे पास है।
अच्छा, तो यहाँ पप्पू यादव से आप मिलने गई, क्या वहाँ पे कुछ हुआ?
मिले हम, सर बोला है कि हम इंसाफ करेंगे, सारा कुछ मैं दे के सर को आई हूँ, बोला हम इंसाफ करेंगे बेटा।
हम्म। हम्म। चलिए ठीक है, जो कुछ हो पड़ेगा।
जी।
और जितनी सारे सबूत ये लेके आई हैं, देखिए पूरे आधार कार्ड से लेके सब कुछ लेके आई हैं, पैन कार्ड लेके आई हैं, और ये ये उनकी फैमिली का फोटो है, ये वाला देखिए, देखिए पूरे फै- फैमिली का फोटो है, लेके घूम रही हैं।
पैन कार्ड है सब। हाँ, उनके भाई का ये उनका भाई है, माँ माँ है, इसकी मम्मी है और ये है।
देखिए मामा हैं, एक सेकेंड, और ये लड़का है ना, देखिए ये ध्यान से देख लीजिए।
हाँ यही है।
तो ध्यान से इसलिए भी देख लीजिए कि इस तरह की चीज़ें जब इतनी आप एक करें कि जाल में आप फंस जाए तब आप मीडिया का, प्रशासन का रुख मत कीजिए। जब आपको अंदेशा हो जाए पहली गलती में ही इस तरह का कार्रवाई करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि आपके साथ न्याय मिले ना मिले, टाइम लगे, लेकिन टॉर्चर तो सहना ही पड़ेगा। तो ये हाल इनकी है। बाकी आपकी राय क्या है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और इनकी जितनी मदद हमसे हो पाएगी आगे भी हम कोशिश करेंगे कि इनका एफआईआर दर्ज हो प्रॉपर, उसके बाद ही कुछ हो सकेगी, ऐसे तो कुछ होना नहीं है। बाकी आपकी राय क्या है, sach Bihar के Facebook Page पे देख रहे हैं तो पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा। देखते रहिए sach Bihar. नमस्कार।